देखो भाई, आज का हमारा लेक्चर है मोनेरा किंगडम को हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। इसमें एनसीईआरटी हमने कम कर चुके थे हम लोग पहले ही, उसके बाद हमने प्रोकैरियोट और यूकैरियोट का डिफरेंस हमने कर लिया था। इतना पार्ट हम कर चुके हैं ना बेटा।
Yes,
अब आगे देखो, आगे क्या है, Kingdom Monera में हमने प्रोकैरियोट और यूकैरियोट के बीच का डिफरेंस हम लोग कर चुके थे। आज हम कुछ बेसिक इंट्रोडक्टरी पार्ट करेंगे। तो एनसीईआरटी की एक और इंपॉर्टेंट लाइन आती है कि bacteria are the bacteria are the sole member of kingdom Monera, कि जो बैक्टीरिया है वो Kingdom Monera के सोल मेंबर है। डोमिनेट कौन करता है Kingdom Monera को? बैक्टीरिया डोमिनेट करते हैं। हालाँकि इसके अलावा बाकी के ग्रुप भी पढ़ेंगे मोनेरा किंगडम में, लेकिन उसका सोल मेंबर कौन है बेटा? मोना, इसका बैक्टीरिया इसका सोल मेंबर है। तो बैक्टीरिया से रिलेटेड हम कुछ टर्म्स कर लेते हैं। सबसे पहला टर्म आता है बैक्टीरियोलॉजी। तो बैक्टीरियोलॉजी क्या होता है बेटा? Study of bacteria, that branch of science in which we deals about the study of bacteria is called bacteriology. और अगर हम टर्म बैक्टीरिया की बात करें तो बैक्टीरिया टर्म को सबसे पहले दिया था क्रिश्चियन गॉटफ्रेड एहरेनबर्ग ने। क्रिश्चियन गॉटफ्रेड एहरेनबर्ग इन 1838। तो बैक्टीरिया टर्म को सबसे पहले कौन लेके आया था? क्रिश्चियन गॉटफ्रेड एहरेनबर्ग इसको लेकर के आया था। जबकि बैक्टीरिया को सबसे पहले ऑब्जर्व किसने किया था? एंटोन वॉन ल्यूवेनहुक ने। एंटोन वॉन ल्यूवेनहुक, और इसने इसको ऑब्जर्व किया था इसके द्वारा, खुद के द्वारा जो माइक्रोस्कोप इसने बनाया था, और इसने ऑब्जर्व किया 1766 में। और बैक्टीरिया इसने वर्ड यूज नहीं किया, बैक्टीरिया ने इनको क्या ना, इसने बैक्टीरिया को क्या नाम दिया था? एनिमलक्यूल्स। ठीक है, एक बार मैं दोबारा बता रही हूँ, ध्यान से देखना। Bacteria are the sole member of kingdom Monera, ये एनसीईआरटी की लाइन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हम कुछ डिटेल के पॉइंट कर लेते हैं बैक्टीरिया से रिलेटेड। सबसे पहला टर्म आता है बैक्टीरियोलॉजी। बैक्टीरियोलॉजी क्या होती है? ये साइंस की वो ब्रांच है जिसमें हम बैक्टीरिया की स्टडी करते हैं। बैक्टीरिया टर्म को सबसे पहले कौन लेके आया था? क्रिश्चियन गॉटफ्रेड एहरेनबर्ग इन 1838। जबकि बैक्टीरिया को सबसे पहली बार ऑब्जर्व किया था एंटोन वॉन ल्यूवेनहुक ने, इसने खुद से डिजाइन जो माइक्रोस्कोप था उसमें इनको ऑब्जर्व किया, लेकिन उसके लिए इसने बैक्टीरिया वर्ड यूज नहीं किया, वो इसको क्या कह रहा था, एनिमल क्यूल्स कह रहा था। ठीक है, अब बात आती है ओरिजिन ऑफ वर्ड बैक्टीरिया की, कि बैक्टीरिया वर्ड का ओरिजिन क्या है। तो बैक्टीरिया वर्ड का ओरिजिन अलग-अलग साइंटिस्ट अलग-अलग तरीके से मानते हैं। कुछ कहते हैं कि इसका ओरिजिन है ग्रीक वर्ड बैक्टीरिया से, B A K T E R I A. ठीक है, ये ग्रीक वर्ड बैक्टीरिया से इसका ओरिजिन मानते हैं। दैट मीन्स लिटिल स्टिक, इसका मीनिंग क्या होता है, लिटिल स्टिक होता है। कुछ कहते हैं कि ये ग्रीक वर्ड से नहीं, ये एक लेटिन वर्ड से ओरिजिनेट हुआ है और वो लेटिन वर्ड है बैक्टीरियोन और उसका मतलब है लिटिल रोड। इसका मतलब कुछ कह रहे हैं कि इसका ओरिजिन बैक्टीरिया ग्रीक वर्ड से हुआ है, जिसका मतलब होता है लिटिल स्टिक, छोटे छोटे स्टिक लाइक स्ट्रक्चर, इस तरीके के स्टिक लाइक स्ट्रक्चर। जबकि कुछ कह रहे हैं कि लेटिन वर्ड बैक्टीरियोन से ओरिजिनेट हुआ है, जिसका मतलब होता है लिटिल रोड। नेक्स्ट आता है इसमें concept of antiseptic surgery. Antiseptic surgery क्योंकि आपको पता है कि जब भी कोई डॉक्टर सर्जरी करता है तो एंटीसेप्टिक कंडीशंस को क्रिएट किया जाता है ताकि वहाँ पे कोई भी माइक्रोब उस टिश्यू को इन्वेड ना करे, उसको इन्फेक्ट ना करे। तो एंटीसेप्टिक सर्जरी का जो कॉन्सेप्ट है वो लेकर आया था sir Joseph Lister. Antiseptic surgery का कॉन्सेप्ट कौन लेके आया था? सर जोसेफ लिस्टर लेके आया था। एक बैक्टीरियोलॉजी में एक बहुत बड़ा नाम आता है रॉबर्ट कोच का। बेटा रॉबर्ट कोच को फाउंडर ऑफ मॉडर्न बैक्टीरियोलॉजी भी माना जाता है। मॉडर्न बैक्टीरियोलॉजी का फादर किसको माना जाता है, फाउंडर किसको माना जाता है? रॉबर्ट कोच को। क्यों माना जाता है? Because he identify causative agent of causative agent of tuberculosis, cholera and anthrax. ऐसा माना जाता है कि उसने सबसे पहली बार जो कॉजेटिव एजेंट क्या थे, बैक्टीरिया थे, किसके?
ट्यूबरक्लोसिस के। आज तो हमें पता है कि इसके इसके, इसका कॉजल एजेंट क्या है, लेकिन उस टाइम पे इनके कॉजल एजेंट को किसने आइडेंटिफाई किया था? रॉबर्ट कोच ने आइडेंटिफाई किया था, ठीक है। और रॉबर्ट कोच ने कोच के पोस्टुलेट से दिए। ये कोच के पोस्टुलेट किस लिए दिए थे? ताकि कोई भी हम लोग क्या कर पाए, किसी भी कॉजेटिव एजेंट को आइडेंटिफाई कर पाए। कोच पोस्टुलेट किसके लिए दिए थे? कॉजेटिव एजेंट के आइडेंटिफिकेशन के लिए। और कोच ने कोच पोस्टुलेट में बेटा चार क्राइटेरिया दिए हैं जिनके बेसिस पर हम डिसाइड करते हैं कि उस डिजीज का कॉजेटिव एजेंट क्या होगा। तो कोच पोस्टुलेट दिए गए हैं to identify, to identify the causative agent of a disease, ठीक है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, यहाँ पर एक एक्सेप्शन आता है, नीट एग्जाम्स में एक क्वेश्चन आया हुआ है क्या कि कोच के जो पोस्टुलेट्स हैं they are not applicable to viruses, वो वायरसेस पे अप्लीकेबल नहीं है, बाकी माइक्रोब्स पे अप्लीकेबल है लेकिन वायरसेस पे अप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखना कि कोच के जो पोस्टुलेट्स हैं वो वायरसेस पे अप्लीकेबल नहीं है, वायरसेस को छोड़कर बाकी माइक्रोब्स पे अप्लीकेबल है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चीज आती है इनकी हैबिटेट को लेकर के कि बैक्टीरिया की हैबिटेट कैसी होती है। तो यहाँ पर हम मिला-जुला मैंने यहाँ पे नोट्स बनाए, कुछ पॉइंट एनसीईआरटी के उठाए, कुछ पॉइंट डिटेल के भी हैं। वर्ड्स एक्चुअल में इनका वर्ड्स का मीनिंग क्लियर होना बहुत जरूरी होता है। तो बैक्टीरिया की जब हम हैबिटेट की बात करते हैं तो हम दो तीन वर्ड यूज करते हैं। जैसे हमने यूज किया ऑमनी प्रेजेंट, या हमने बोल दिया यूबिक्विटस। ये वर्ड कई बार आते हैं तो इनका मीनिंग एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि ऑमनी प्रेजेंट क्या होता है, यूबिक्विटस क्या होता है, या कॉस्मोपॉलिटन क्या होता है। तो कॉस्मोपॉलिटन वर्ड का मतलब होता है distributed world wide. That means हम जिसकी भी बात कर रहे हैं वो पूरे वर्ल्ड में डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। कि जैसे हम कहते हैं महेंद्रगढ़ में भी है, हरियाणा पूरे में भी है, इंडिया में है, अमेरिका में भी है, मतलब पूरे वर्ल्ड में डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो ये तो हो गया कॉस्मोपॉलिटन का मतलब। अब आता है ऑमनी प्रेजेंट या यूबिक्विटस क्या होता है। तो ऑमनी प्रेजेंट या यूबिक्विटस का मतलब होता है अकर्स ऑलमोस्ट एवरीवेयर।
occur almost everywhere. जैसे कि अगर हम बात करें, हमारे घर में बात करें तो हम कहें हवा में भी है, पानी में भी है, लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी के ऊपर भी है, उनकी बॉडी के अंदर भी है, तो वो होता है ओमनी प्रेजेंट या यूबिक्विटस। ठीक है, उसमें जरूरी नहीं है कि वो वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूटेड हो, हम एक बाउंडेड एरिया की बात कर सकते हैं कि उस एरिया में वो यूबिक्विटस है, that means it occur almost everywhere. जैसे कि अगर हम बैक्टीरिया की एनसीईआरटी की बात करें तो बैक्टीरिया को यूबिक्विटस या ओमनी प्रेजेंट क्यों कहा गया है? एनसीईआरटी एक लाइन दे रही है कि बैक्टीरिया अकर ऑलमोस्ट एवरीवेयर। फिर हमने एक एग्जाम्पल दिया था कि जैसे कि अगर हम एक हैंडफुल ऑफ सोइल ले लें, मुट्ठी भर मिट्टी ले लें, तो एक मुट्ठी भर सोइल के अंदर भी आपके thousands of bacteria, hundreds of bacteria आपको मिल जाएँगे। तो that means वो सोइल के अंदर भी प्रेजेंट है। इसके अलावा कुछ एक्सट्रीम हैबिटेट में भी, किसमें? एक्सट्रीम हैबिटेट में भी आपके बैक्टीरिया देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि हमने कहा कि हॉट स्प्रिंग में आपको बैक्टीरिया देखने को मिलेंगे, जिनको हमने नाम दिया था थर्मो एसिडोफाइल, एनसीईआरटी हम कर चुके हैं। ठीक है, डेजर्ट्स में भी आपको क्या देखने को मिलेंगे? बैक्टीरिया। स्नो में भी आपको बैक्टीरिया देखने को मिलेंगे, स्नो में भी आपको बैक्टीरिया मिल जाएँगे। ठीक है, डीप ओशंस में भी बैक्टीरिया मिल जाएँगे। मतलब जो भी एक्सट्रीम हैबिटेट है वहाँ पर भी हमें बैक्टीरिया देखने को मिलते हैं। इसका मतलब वो एक्सट्रीम हैबिटेट में भी सरवाइव कर सकते हैं। इसके अलावा वो पैरासाइट के तौर पर भी रहते हैं, as a parasite on the surface of the body और इनसाइड the body, दोनों फॉर्म्स में मिलते हैं। प्लांट्स हो या एनिमल्स हो, आपको बैक्टीरिया हर जगह देखने को मिलते हैं। इसलिए हमने वर्ड यूज किया कि they are omni present. वो कैसे हैं? ओमनी प्रेजेंट या यूबिक्विटस है, और वो पूरे वर्ल्ड में भी डिस्ट्रीब्यूटेड है। That means उनकी अकरेंस कैसी है? कॉस्मोपॉलिटन। ठीक है, तो ये तो था जर्नल इंट्रोडक्टरी पार्ट। अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया। ठीक है, तो क्लासिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो बैक्टीरिया को हम बेसिकली दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। कौन कौन सी? Archaebacteria and eubacteria. और एक तरीके से देखा जाए तो archaebacteria and eubacteria they arise from a more ancient form of life that is called progenote. इनका ओरिजिन किससे हुआ है? एक एंशिएंट फॉर्म ऑफ लाइफ से होता है, जिसको हम क्या कहते हैं? प्रोजिनोट कहते हैं। ठीक है, आर्के बैक्टीरिया के जो मेंबर्स हैं उनको हमने कहा कि they are primitive monerans.
ये क्या है? प्रिमिटिव मोनेरन्स है। जो प्रिमिटिव मतलब फर्स्ट, सबसे पहले हमने एक चीज देखी कि किंगडम्स में सबसे पहले ओरिजिन होता है मोनेरा किंगडम का, और मोनेरा किंगडम में सबसे प्रिमिटिव कौन है? आर्के बैक्टीरिया। दैट मीन्स वो ऑर्गेनिज्म जो अर्थ के ऊपर सबसे पहले आया वो कौन होंगे? आर्के बैक्टीरिया का कोई मेंबर होगा। क्या होगा बेटा? आर्के बैक्टीरिया का कोई मेंबर होगा। ठीक है, आर्के बैक्टीरिया के जो मेंबर्स होते हैं they may be gram positive और ग्राम नेगेटिव। अब ये जो हम ग्राम पॉजिटिव या ग्राम नेगेटिव कैटेगराइज करते हैं बेटा, ये हम कैटेगराइज करते हैं ग्राम स्टेनिंग के प्रोसीजर के बेस पर। ठीक है, ग्राम स्टेनिंग का प्रोसीजर हम आगे स्टडी करेंगे। ठीक है, वहां पे हम देखेंगे कि ग्राम स्टेनिंग का एक पूरा प्रोसीजर है। तो एंड में जो बैक्टीरिया क्रिश्चियन स्टेन को रिटेन कर लेते हैं उनको हम कहते हैं ग्राम पॉजिटिव, और जो रिटेन नहीं रख पाते हैं उनको हम कहेंगे ग्राम नेगेटिव। तो इसका प्रोसीजर हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। यहां पर सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि आर्के बैक्टीरिया के जो मेंबर्स हैं they are gram positive और ग्राम नेगेटिव। इसी तरीके से you bacteria के जो मेंबर्स हैं, you bacteria को हम एक्चुअल में कह रहे हैं कि they are true bacteria. जो बैक्टीरिया जिनकी हम बात करें एक्चुअल में वो किसके मेंबर होते हैं? You bacteria के मेंबर होते हैं। ठीक है, you bacteria में हम बेसिकली एक तो ट्रू बैक्टीरिया की बात करेंगे जिसको हम सिंपली कह रहे हैं बैक्टीरिया की स्टडी करेंगे, जिसको हम आजकल कहते हैं बैक्टीरिया। और एक और ग्रुप हम इसमें स्टडी करेंगे साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया जो है इनको हम ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोलते हैं। एक चीज ध्यान रहे, अगर आपको पहले टू किंगडम क्लासिफिकेशन याद हो तो वहां पर हमने डिस्कस किया था कि ब्लू ग्रीन एल्गी को पहले प्लेंटे किंगडम में रखा गया था, लेकिन बाद में इनको प्लेंटे से निकाल करके किस में रख दिया गया? आपके मोनेरा किंगडम में। क्यों? क्योंकि ये प्रोकैरियोटिक होते हैं। कैसे होते हैं? प्रोकैरियोटिक होते हैं। तो बैक्टीरिया के जो मेंबर्स हैं वो भी मे बी ग्राम पॉजिटिव और मे बी ग्राम नेगेटिव, दोनों फॉर्म्स आपको देखने को मिलेंगी। कुछ बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव होंगे, कुछ बैक्टीरिया ग्राम नेगेटिव होंगे। लेकिन जो साइनोबैक्टीरिया के मेंबर्स होते हैं they are gram negative. तो ये तो इसका ब्रॉड क्लासिफिकेशन था। इसके अलावा कुछ हम अदर फॉर्म्स ऑफ मोनेरन्स को भी स्टडी करेंगे मोनेरा किंगडम में। ये some other forms of monerans क्या है? माइकोप्लाज्मा।
एक्टिनोमाइसिटीज, स्पाइरोकीट, रिकेट्सिए, क्लेमाइडोमोनास। ठीक है, इनमें से माइकोप्लाज्मा आपके एनसीईआरटी ने भी दिया है। ठीक है, इसके अलावा बाकी की फॉर्म एनसीईआरटी ने नहीं दी है, लेकिन हम थोड़ा-थोड़ा सबके बारे में पढ़ेंगे। मेनली हम माइकोप्लाज्मा के बारे में पढ़ेंगे। एक चीज ध्यान रखना, माइकोप्लाज्मा के जो मेंबर्स होते हैं they are gram negative. वो कैसे होते हैं? ग्राम नेगेटिव होते हैं। रिकेट्सिए के जो मेंबर्स होते हैं they are also gram negative. इनमें से अगर देखा जाए तो पर्टिकुलरली आपके जो एक्टिनोमाइसिटीज हैं they are gram positive. Actinomycetes कैसे हैं? ग्राम पॉजिटिव है। बाकी सारी की सारी फॉर्म कैसी है? Gram negative. That mean spirochaete भी कैसे हैं? ग्राम नेगेटिव। क्लेमाइडिए भी कैसे हैं? Gram negative. तो ये चीज आप ध्यान रखना। यहाँ पर हमने क्या डिस्कस किया है बेटा कि बैक्टीरिया को हमने दो कैटेगरी में डिवाइड किया। सबसे पहले आर्के बैक्टीरिया एंड you bacteria. और आर्के बैक्टीरिया और you bacteria किससे अराइज हुए हैं? एक प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ लाइफ जिसको हमने बोला प्रोजीनोट। आर्के बैक्टीरिया के मेंबर्स को हम प्रिमिटिव मोनेरन्स कहते हैं। दे मे बी ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव। You bacteria को ट्रू बैक्टीरिया कहा जाता है। इसमें हम दो ग्रुप स्टडी करेंगे, बैक्टीरिया एंड साइनोबैक्टीरिया। बैक्टीरिया में आर्के बैक्टीरिया की तरह मे बी ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव, लेकिन साइनोबैक्टीरिया कैसे होते हैं? Gram negative. Cyanobacteria important है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है बैक्टीरिया। बेटा मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि नीट एग्जाम्स में मोनेरा का क्वेश्चन आता ही आता है, कंपलसरी है, ठीक है। और आपको कम से कम दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, कम से कम आपको दो क्वेश्चन, मतलब हर साल कोई भी ऐसा साल नहीं जाता है कि नीट में मोनेरा किंगडम से क्वेश्चन नहीं आता। इसलिए इसकी कंप्लीट डिटेल करना बहुत जरूरी है। और ज्यादातर कभी कभार एनसीईआरटी भी आती है, लेकिन ज्यादातर डिटेल के पॉइंट्स आते हैं, वो हम आगे डिस्कस करेंगे कौन कौन से पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो इनके अलावा कुछ अदर फॉर्म्स ऑफ मोनेरन्स भी यहाँ पर हमने देखे, माइकोप्लाज्मा जो कि ग्राम नेगेटिव है, एक्टिनोमाइसिटीज, स्पाइरोकीट, रिकेट्सिए, क्लेमाइडी, ठीक है। तो ये आज का हमारा टॉपिक था। इससे आगे हम।